नमस्कार, मैं वैशाली, मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरी आज की रेसिपी दूध पेड़ा। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और साथ ही ये दो ही चीज़ों में बन जाता है और बनाने में तो बहुत टाइम लगता है इसे, लेकिन खाने का मज़ा ही आ जाता है। दूध पेड़ा बनाने के लिए मैंने दो लीटर दूध लिया हुआ है। फुल क्रीम वाला दूध है, जितना अच्छा गाढ़ा दूध होगा उतना ही बढ़िया पेड़ा बनेगा। और सौ से डेढ़ सौ ग्राम मैंने चीनी ली हुई है और चार से पाँच हरी इलायची। तो चलिए शुरू करते हैं दूध पेड़ा बनाने की प्रोसेस। ये देखिए, एक भारी तली की कढ़ाई में मैंने दो लीटर दूध डाल दिया है। अब फुल आंच पे इसे उबलने देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। देखिए, दूध में उबाल आ चुका है। तो इसी तरह लगातार हमें चलाते रहना है और जैसे ही उफान आने लगता है दूध में तो गैस की आंच कम कर दें और चलाते रहें और किनारे से इसकी जो मलाई जमती है उसे निकालते रहें। ये देखिए, लगभग 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हो कि दूध थोड़ा सा कम होने लगा है, हल्का हल्का सा गाढ़ा भी होने लगा है। तो यही प्रोसेस हमें लगभग एक से डेढ़ घंटे तक करनी है। इतना टाइम लग जाता है दो लीटर दूध को गाढ़ा होने में। तो इसी तरह बस चलाते रहना है और दूध को उबालने दें अच्छे तरह। ये देखिए, दूध को उबलते हुए लगभग आधा घंटा हो चुका है और आप देख सकते हो दूध भी अब आधा रह गया है। तो इसी तरह हमें ये दूध को उबालते रहना है। अभी और गाढ़ा होगा ये दूध। ये देखिए, लगभग एक घंटा हो चुका है। आप देख सकते हो दूध अच्छा गाढ़ा होने लगा है अब। ये देखिए, लगभग एक घंटे के ऊपर हो चुका है। आप देख सकते हो दूध अच्छा गाढ़ा होने लगा है। तो अब मैं इसमें चीनी डाल दूंगी। तो मैंने दो लीटर दूध में लगभग सौ से डेढ़ सौ ग्राम के बीच में चीनी डाली हुई है। तो मीठा आप अपने पसंद के हिसाब से डाल सकते हो। इतनी चीनी इसमें काफ़ी हो गई है क्योंकि दूध में भी अपना एक मिठास होता है। तो बस चीनी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। और साथ ही मैं अब मैं इसमें इलायची पाउडर डाल दूंगी और दोनों को अच्छे से मिक्स कर दूंगी। और उसके बाद में लगभग पाँच से दस मिनट लग जाएगा क्योंकि चीनी डालेंगे उसका भी पानी छूटेगा, तो उसे भी हमें अच्छे से पकाना है। एक लगभग डो के फॉर्म में आ जाता है ये पेड़ा बनाने के लिए मिश्रण। अच्छी तरह से जब तक तैयार ना हो जाए तब तक हमें मिक्स करते रहना है और इसी तरह से पका लेना है। ये देखिए, दूध को उबलते हुए लगभग डेढ़ घंटा हो चुका है। अब ये हमारा पेड़ा बनाने के लिए मिश्रण तैयार ही हो चुका है और आप देख सकते हो कि अच्छा गाढ़ा हो गया है। तो अब मैं इस मिश्रण को एक प्लेट में निकाल दूंगी क्योंकि अगर हम इसी कढ़ाई में छोड़ देंगे तो गर्म से और पकेगा तो ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो हम प्लेट में निकाल देंगे और हल्का ठंडा होने देंगे इसे। ये देखिए, प्लेट में मैंने मिश्रण निकाल दिया है। पूरी तरह से ठंडा होने के बाद में मैं इसके पेड़े बनाऊँगी। ये देखिए, पेड़ा बनाने का मिश्रण आप देख सकते हो कितना बढ़िया तैयार हो चुका है। एक डो के फॉर्म में आ गया है। उसके बाद मैं इसे हाथों से मसल के एक एक जैसा कर लूँगी ताकि इसके बढ़िया चिकने चिकने पेड़े बना लूँ। और हाथों में ऑयल लगाने की, घी लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि दूध में अपना एक नेचुरल सा घी छूटता है। तो देखिए, बहुत ही आराम से इसके पेड़े बन जाते हैं।
ये देखिए, पेड़ा बनाने के लिए मिश्रण एकदम तैयार हो गया है। मैंने हाथों से मसल के एकदम चिकना कर लिया है। उसके बाद छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ लेंगे, जितने बड़े साइज़ के आपको पेड़े बनाने हैं। उसके बाद हाथों से अच्छा सा गोल कर लेंगे। उसके बाद में अंगूठे की सहायता से ऊपर से थोड़ा सा प्रेस करेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया पेड़ा तैयार हो गया है। इसी तरह से मैं सारे मिश्रण के पेड़े तैयार कर लूँगी। चाहे तो आप इसमें अपने पसंद के ड्राई फ्रूट्स ऊपर से लगा सकते हो, इसके ऊपर पिस्ता बहुत ही अच्छा लगता है, तो आप इसी तरह से इसको डेकोरेट करके रख सकते हो। ये देखिए पेड़े बनके तैयार है खाने के लिए और लगभग दो लीटर दूध में आधा किलो पेड़े बन जाते हैं और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। सबसे अच्छी बात है कि हमने घर पे बनाया है तो इसका स्वाद और भी अच्छा होता है। तो लगभग एक हफ्ते तक तो आप इसे बाहर रख के खा सकते हो और फ्रिज में रखने के बाद तो आप इसे महीना भर तक। और कमेंट करके बताना ना भूलें कि दूध पेड़े की रेसिपी आपको कैसी लगी और मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।